Hello friends, आज हम आपके लिए लाए हैं न्यू अपकमिंग मूवी की अपडेट लेकर। तो आज हम बात करने वाले हैं 2023 की पांच ऐसी Pen India Movie जिसका बॉक्स ऑफिस पर Potential 1000 करोड़ से भी ज्यादा का होने वाला है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए क्योंकि सभी मूवी काफी इंटरेस्टिंग होने वाली हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही मूवीज के अपडेट के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। पहली मूवी होने वाली है जवान। ये एक Pen India Movie होने वाली है जिसको डायरेक्शन देने वाले हैं south best director Atlee Kumar, जिन्होंने सुपरस्टार विजय के साथ मिलकर मास्टर जैसी मूवी बनाई थी। लेकिन इस बार वो सुपरस्टार शाहरुख खान के साथ काम करने वाले हैं जिसका कमबैक हमने पठान से देख लिया था कि पठान कितनी बड़ी हिट साबित हुई थी और जवान का फर्स्ट लुक आप सबने तो देख ही लिया है। शाहरुख को आज से पहले कभी भी इस लुक में नहीं देखा गया है। एक पोस्टर जारी होते ही इस मूवी की हाइप इतनी बढ़ चुकी है कि ये मूवी कम से कम 1000 करोड़ तो कमा ही लेगी। इस मूवी में हमें एस आर के, नयनतारा, प्रियामणि, संजय मल्होत्रा और विजय जैसे बड़े एक्टर दिखाई देंगे। फिल्म कहानी कॉन्सेप्ट बहुत ही जबरदस्त है। इस मूवी में हमें एस आर के और विजय सेतुपति का फेस ऑफ देखने को मिलेगा जो कि ऑडियंस के लिए बेस्ट मूवमेंट से कम नहीं होगा। इस मूवी में शाहरुख खान हमें डबल रोल में नजर आएंगे। ये मूवी हमें पहले 2 जून को देखने को मिलने वाली थी, लेकिन मेकर्स ने डेट को आगे बढ़ाकर 7 सितंबर कर दिया है। तो आप इस मूवी को देखने जाएंगे या नहीं, आपको इस मूवी का वेट है या नहीं, हमें कमेंट में जरूर बताएं। अगली मूवी होने वाली है बॉलीवुड की तरफ से जिसका नाम है Animal. ये एक एक्शन क्राइम ड्रामा मूवी होने वाली है जिसका डायरेक्शन दे रहे हैं संदीप रेड्डी वंगा और इस मूवी के मेन लीड में नजर आएंगे रणबीर कपूर, अनिल कपूर, रश्मिका मंदाना, बॉबी देओल, तृप्ति डिमरी जैसे बड़े कलाकार। ये रणबीर कपूर की आज तक की सबसे ज्यादा एक्शन वाली मूवी होने वाली है। इस मूवी के डायरेक्टर का कहना है कि वह आज तक की सबसे ज्यादा खून खराबे वाली मूवी दिखाएंगे। ये मूवी Pen India release होगी। इस मूवी का प्री टीजर हाल ही में रिलीज हुआ है जिसमें रणवीर का लुक बहुत ही ज्यादा फाड़ू लग रहा था। आपको इस मूवी का कॉन्सेप्ट कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं। इसके एक्शन को देखकर लगता है ये मूवी 1000 तो कमा ही लेगी। इस लिस्ट की तीसरी मूवी होने वाली है लियो। ये एक तमिल लैंग्वेज की मूवी है जिसको डायरेक्शन दे रहे हैं लोकेश कनगराज। ये एक एक्शन क्राइम थ्रिलर मूवी होने वाली है। ये लोकेश यूनिवर्स का हिस्सा होने वाली है और ये इस यूनिवर्स की तीसरी मूवी होगी। इससे पहले दो मूवी हिट रही है जिसका नाम है काथी और विक्रम। लियो में हमें नजर आएंगे थलापति विजय, संजय दत्त, गौतम वासुदेव मेनन। ये Pen India Movie release होगी। इस मूवी में हमें संजय दत्त और थलापति विजय का फेस ऑफ देखने को मिलेगा। हमको ये मूवी 19 अक्टूबर को देखने को मिलेगी। ये मूवी आराम से 1000 करोड़ का आंकड़ा पार कर लेगी। आपको क्या लगता है? लाइक जरूर करें।
इस लिस्ट की फोर्थ मूवी है सलार। ये प्रभास की मच अपडेटेड मूवी होने वाली है, जिसको डायरेक्शन दे रहे हैं केजीएफ जैसी बड़ी मूवी डायरेक्ट करने वाले डायरेक्टर प्रशांत नील। ये मूवी केजीएफ से जुड़ी होगी और इस मूवी में हमें नजर आएंगे सुपरस्टार प्रभास, पृथ्वीराज सुकुमारन, श्रुति हसन, जगपति बाबू। ये एक मास एक्शन मूवी होने वाली है। इस मूवी में हमें प्रभास डबल रोल में नजर आएंगे और मूवी के विलन में हमको नजर आने वाले हैं जगपति बाबू, जिनका सामना करेंगे प्रभास। ये सब हमको देखने को मिलेगा 28 सितंबर को हमारे नजदीकी सिनेमाघरों में। लास्ट मूवी होने वाली है Tiger 3। ये एक स्पाई एक्शन थ्रिलर मूवी है, जिसको डायरेक्शन दे रहे हैं मनीष शर्मा और प्रोड्यूस कर रहे हैं आदित्य चोपड़ा। ये Tiger फ्रेंचाइजी की थर्ड मूवी होने वाली है और यशराज फिल्म स्पाई यूनिवर्स की फिफ्थ मूवी होगी। इसमें हमें दिखाई देंगे हम सभी के दिलों की जान Salman Khan, katrinakaif, Emraan Hashmi. इस मूवी में इमरान हाशमी हमें नेगेटिव रोल में नजर आएंगे और इनका फेस ऑफ करते नजर आएंगे Salman Khan. और इस मूवी में Salman Khan के साथ हमें शाहरुख खान कैमियो रोल में नजर आएंगे। जी हाँ, इस मूवी में Tiger और पठान दोनों दिखाई देंगे। ये मूवी हमें देखने को मिलेगी 10 नवंबर 2023 को हमारे नजदीकी सिनेमा घरों में। आप इस मूवी को देखने जाएंगे या नहीं, आप इस मूवी को लेके कितने एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट में जरूर बताएं। आपको क्या लगता है कौन कौन सी मूवी बॉक्स ऑफिस पर 1000 कमा पाएगी? कमेंट में अपना ओपिनियन हमें जरूर बताएं। और इसके अलावा और कोई सी मूवी जिसका Potential 1000 करोड़ का है, उसका नाम हमें कमेंट में बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल से जुड़े रहें ऐसे ही मूवीज के अपडेट के लिए। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.